एक साल में हमने सब खर्चा कर डाला है यहां तक कि हमें बच्चों का पैसा भी खर्चा करना पड़ रहा है या तो मानिये मुखमंतरी जी हमारा भेतर हमको दे दे या तो इच्छा मिर्श्यू दे दे यह सब्स्वी सरकार है और मानिये मुखमंतरी जी का चारो तरफ डंका बज रहा है लेकिन यह कहीं न कहीं एक बजनुमा जाग दिये कि सिछक भूखा होकर के और निजे साले पर 21 दिन से यासना कर रहा है और कहां से इसी विशंगतियां पैदा हो गई का है कि मानिये मुखमंतरी जी ने नहीं रोक रखा है जो कि उन्होंने सदर में कहा था कि कोई सिछक हमारा बाहर नहीं जाएगा सबका सम्मानवापती हो तो इसलिए हम लोगा एक साल से भी जादा हो गया हम लोग की पैमेंट डोग दिये है चोटे-चोटे बच्चे है हमा कि उत्तर प्रदेश में मादमिक कदर सिक्षकों का वेतन लगबर 12 माह से नहीं मिल ला है इसको लेकर वो आंदोलन रत हैं और लखनों में मादमिक सिक्षा विबाद के सामने धरना दे रहे हैं धरने का अज 29 दिन है और इसी के साथ साथ यहां उपवाज भी चल ला है जिस हां हनवान जी की एक प्रतिमा लगाई गई है उसके रोज पूजा अरजना की जाती उसके बगल में ही उत्तर प्रदेश के मुखमंतरी योगी आदेतनात का भी चित्र लगा हुआ है जिस पर भी पुश्प आदी अर्पित किये जाते हैं आपको बता दे कि इस धरने में र पंदरा दिन से उपवाज भी कर रहे हैं लेकिन अभी तक कोई आजवाशन सरकार की तरफ से नहीं मिला है ये मादमिक तदर सिक्षक संगर समीती के द्वारा ये आंदोलन चलाया जा रहा है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मादमिक तदर सिक्षक संगर समीती के अब हम लोग इंतिजार कर रहे हैं कुछ हलका हम लोगों को रिलीफ मिला है वेतन देने की बात इनों ने की है सेवा सुरच्छा के लिए खड़ेंत रचा जा रहा है इसी संबंद में हम लोग अभी समय दिये हैं कोई आगे की रणनीत अभी असपस्ट रूप से गोसित नहीं हमारा जो अकारण और रुद्ध बेतन है उसको निर्गत कराने के लिए बेतन इनोंने निर्गत करने का हमको आश्वासन पूरा दे दिया है लेकिन इनोंने कहा मानिये मुखमंत्री जी का कहना है कि वन टाइम सेटलमेंट हो जाए आपकी सेवा सुरच्छा के बारे में भी कोई न कोई असपस्ट निर्धारन हो जाए इसलिए जो है अभी बेतन देने की बात इनोंने रोक रखी है तो बेतन तो देने की सहमती इनोंने वेक्त की है लेकिन वो जो सेवा सुरच्छा ये देना चाहते हैं उस वो सेवा सुरच्छा हमको मंजूर नहीं नंबर एक हम य जाके अंतरगत अमेंडमेंड ला करके हमको बिनेमित कर दें या तो इसके पहले बिसे बिसे सक टीचर न्यूप थुए थे मार्जमिक विद्यालों में उनको आमेलित किया गया है उसी प्रकार हमको आमेलन कर दिया जाए तीसरी सबसे महत्पूर बात है अगर इनको और भी आ आप चाहते क्या है तो मैंने उनको यही बात बताया कि हम चाहते हैं कि हमारा बिनिंति करण हो जाए नंबर दो हमारा आमेलन हो जाए नंबर तीन जिस प्रकार से हम सेवा रत हैं उसी तरीके से हमको सेवा करनी दिया जाए और जो निर्धारी तायू होती है करूँगा क्योंकि अब हम लोगों को भी तकलीप होती है जब विद्याले से बच्चों का फोन आता है कि सर अभी तक आप आये नहीं जब हम लोग बताते हैं कि बेतन के लिए आचना कर रहे हैं तो उन लोगों जी का चारो तरफ डंका बज रहा है लेकिन ये कहीं न कहीं एक बदनुमा दाग भी है कि सिच्चक भूखा होकर के और निजे साले पर 21 दिन से याचना कर रहा है और कहां से एसी भी संगतियां पैदा हो गई है मानिये मुखवंत्री की तरफ से या कि अधिकारियों की तरफ से अधिकारी तो कहते हैं मानिये मुखवंत्री जी ने रोक रखा है लेकिन मुखवंत्री जी जब सदन का उनका बक्त भी सुनते हैं से और बाच्पा के नेताओं से मिल रहा है आज भी कुछ अधिकारियों से मुलाकात हुई है आपकी आज मैं अब वो तो आने फिस्टियल है उसको मैं नहीं बताऊंगा क्या आस्वासन मिला उस अधिकारी के दोरा आपके आस्वासन नहीं मिला लेकिन वो मुखवंत्री के बहुत करीबी है और बरिष्ट अधिकारी है तो अभी हमारे उनके बेक्टिगत तालुकात है ऐसी मैं कोई बाता नहीं करूगा उनके बारे में जब कोई बात होगी तो मै बेतन निर्गत करने के बात हो चुकी है कि लाइक होगा हमारा चाहिए उसकी रन्मीड बनाई जाएगी आज संभौता हो सकता है बारता हो जैसा की उमीद है हुआ हमारे साथ सिक्षक नेता प्रवात मात्र बाठी जी है उनसे बात करेंगे और जानेंगे क्या चल रहा है इस समय तर यह बताइए कि तदर सिक्षकों का वेतन लगवग 12 महीने हो चुके नहीं मिल पा रहा है तो क्या लगता है कैसे आगे इनका काम चलेगा हमारे याचना कारिकरम का आज 29 दिन है और हम लगातार 14 दिन से उपवाज पर भी बैठे हैं 22-23 बार्सों से अनुरत राज़कों से हमारे सारे सिछक बेतन प्राप्र कर रहे थे विगत 12 महीनों से अकारण बिना किसी आदेश के बेत इसलिए आजना काकार कर्म हमारे पर राबर चल रहा है दूसरी जो सबसे बड़ी बात कि है कि हमारी संग्वण की बनाए रखा जाए या तो हमारे सभी साथियों का आमेलन किया जाए या तो समय ओजन किया जाए या तो बिनिम्ति करन किया जाए या हम जैसे हैं आई जीटीज हमको ऐसे ही बनाए रखा जाए यह हमारे संग्ठन की मांग भी भी है यहां से नहीं जाएंगे जब तक हमारी मागे पूरी नहीं 12 महीने का समय होता है यदि किसी को वेतन 12 महीने से नहीं मिल ला है तो कैसी आरतिक स्थिति होगी इनके अगर की देखे सर इसमें हम आपके चैनल को धन्रबाद भी इसके लिए ग्यापित करना चाहते हैं ये मानी मुख्यमंत्री जी को ये जो हमारे बड़े अधिकारी सब बैठे हुए है इन लोगों ने जा करके दिख्भरमित किया है जब कि मानी मुख्यमंत्री जी ने सदन में आश्व देने का काम करेंगे अभी प्रदेश अधर्च भात्पा के प्रदेश अधर्च मानी भूपेन चौधी जी है उन्होंने पत्र जारी किया जाकर के धंपाल सैनी सर और भूपेन चौधी मिले मनुमेज दुबेदी जी स्रीचन सर्मा जी कई मुझे पूरा विश्वास है कि जिस दिन मानी जी के पास हमारी पूरी सक्षाई पूरी बात पहुंचेगी पूर दिन हमको सफलता वसी बिल जाएगी आपको एक विशेश चीज रताते हैं अभी कुछ दिन पहले एक फोटो वाइरल हो रहा था जिसमें एक तदर सिक्षक बाश्पाक एक बड़े नेता के सामने उनके चर्णों में पड़े हुए थे लेकिन फिर भी कोई उसका भी कोई रिजल्ट नहीं निकला वो राजेश पंडे जी थे इस समय मौझूद हैं उनसे बात करेंगे और जानते हैं क्या था तर उस दिन की सिति क्या थी आपका वो फोटो काफी तेजी से वाइरल हुआ था हम अपने बेतन सहित समस्त तरस सिच्टों के बेतन के लिए हम गए थे मानी सुकंदेव जी की पास अब हमारी परिश्टियां थी कि पहले हम वैसे ही खड़े-खड़े बात करना चाहते थे जैसे वो निकले लेकिन अब नहीं बोले तो हम भुटनों पर बैट गए अपना निवेदन करने के लिए लेकिन उन्होंने आस्वासन नहीं दिया अब हमारे मानी मंत्री हैं सरकार में कैमिनेट मंत्री थे उसमें प्रदेश अध्यस्ट भी थे भात्पा के और नेता विधान परिशत भी थे लेकिन अब उस पर हम कोई टिपड़ी नहीं करना चाहते हैं इसलिए कि हमको मिलना है म मानी अभी आदित नाज जी ने भरे सदन में कहा था कि बहुत जल्द विभागी लेकर के इनको राहत दिया जाएगा तो निस्चित रूप से वो एक बहुत बड़े मठ के पिठा धिस्वर हैं वो जूट नहीं बोलेंगे हम लोगों को विस्वास है कि वो एक नाएक जिन बेतन हम लोगों को देंगे हैं क्या लगता है सरकार का रविया इस सम्त अधर सिक्षकों को लेकर कैसा है आपके इसाते हैं अब हम तो उम्मीद कर रहे हैं कि मानी योगी आदित नाज जी एक नाएक दिन हम लोगों के बेतन के लिए बहुत जल्द नेड़े ले गे और यह तो जो हम लोगों का लेट हो रहा है ए अधिकारियों के उजास लेट हो रहा है कोट के आदेश में तिरासी सो के आदेश में कहीं भी नहीं लिखा है कि इनका बेतन रोग दिया जाए और इनको बाहर किया जाए लेकिन अब अधिकारियों ने मन्नी मुक्ष मंत्री जी को भ मौखिक आदेश पर रुका है। तो कहीं कोई ऐसी बात होती स्ट्रिक्टली कोट से तो हम लोगों को लिखित आदेश होता बेतल के लिए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो अब अधिकारियों ने परिशान किया है। लेकिन हम लोगों ने सब्मानी स्री राजमानी सिंदी के संयोजन में एक अतना कार्टियम कर रहे हैं। सांधिपूर वक और अभी एक प्रसनिंद मंडल अधिकारियों से मिलने भी गया था। और बहुत जल्द हम उम्मीद करते हैं कि माननी स्री मुख्यमंत्री जी हम लोगों की बात सुनेंगे और बेतन के लिए नेड़े लेंगे। और हम लोग आने वाले लोग सभात चुनाव में उनका साथ भी देंगे। हम लोग इसमें 95 परसन भाजपा के कारिकरता हैं, पदाधिकारी हैं, उनके समर्थक हैं। हम उनहीं के हैं, उनसे अलग नहीं हैं। और माननी स्री मुख्यमंत्री जी को इस बात की जानकारी भी हो गई है। इसलिए इन पहुत जल्द नेड़ें लेंगे, हमको पूरी उम्मीद है। यदिकारियों के भाकावें में उनहीं आएंगे। उस सारी बातों को समझ रहे हैं। और गंभीरता पूरत होते रही हैं। इस चीत रूप से हम लोग का कल्यान होगा। बहुत बहुत भिल्लवाद। आपको एक खास बाद बताते हैं। याचना कारग्रम का 29 दिन है। हमने इसके पूर भी यहां पे खबर की थी। तब भी इन सभी तदर सिक्षकों का कहना था कि मुकमंद्री जी चाहते हैं कि हमारी समस्या का समाधान हो जाएं। बहुतником दिन को लगतार भ्रहमिट करते जा रहे हैं। यहां कुछ महिला सिक्षक भी हैं, हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे क्या मिडम आप एक रहेंडी भी हैं एक सिक्षग भी हैं बारा महीने से वेतन नहीं मिल पाया है कैसी इस स्थिती चल रही है मैं क्या बोलू मेरे पास तो शब्दी नहीं है बोलने के लिए क्योंकि आज हमारे धरने का 29 दिन हो गया और लगातार हम लोग 20 जून से इस उपवास कारिक्रम में और याचना के कारिक्रम में बैठे हैं हमारे संयोजन स्री राजबडी जी के संयोजन में अर हम लों की बात पता नहीं को अदिकारियों के कानों तक नहीं पहूंच रही है कि मानिय मुख्यमंधरी। इतना याचना का कारिक्रम और शायद मैंने तो नहीं सुना की और कभी हुआ हूँ। यह पहली बार है जो इतना लबा कर हो रहा है लेकिन कोई सुनने को अधिकारी तयार नहीं हम लोगा एक साल से भी जादा हो गया हम लोग की पेमेंट रोग दिये है छोटे चोटे बच्चे है हमारे मेरे पिता जी तो बिस्तर पर पड़े और इतने बीमार है मैं कल भी उनको दोक्टर को इलाहबार दिखा के मैं ले आई हूँ बच्चे है चोटी जो रोज लखनव आती हूं मेरा घर यहां से डेर सो किलोमेटर दूर है मेरी चोटी सी बच्ची है वो पूछते ही मम्मा आज जाओगी आज को पेमेंट मिल जाएगी उनके सवाल का कोई जवाब मेरे साक्षी है इस बात के लेकिन हम लों की कोई बात पतनी मुख्यमंद्री जी के कानों तक नहीं पोच रही है यह अधिकारी उनको गुमराह किये है वो विधान सभा में यह बात कह करके वो अब पतनी अब क्यूं पीछे हट रहे हम लों को बेतन देने के लिए हमें हमारे हमेलं कर दे जैसे विश्व की सभी टीचर की तरह हमारा आमेलं भी कर सकते है औरज्य था हमों को जैसे हम काम कर रहे हैं वैसे हमें काम करने दे 62 साल तक की अवस्था में हमको उसके बाद रिटाइर करेंगे लेकिन नहीं सुन रहे हैं पता नहीं क्या हमलों की आवाज में अदम नहीं है कि योगी जी अपने वादे को भूल गए जो नोंने किया है मैं हाँ जोड कि उनसे प्राटना कर रही हूं आपके चैनल के माध्यम से बात अपनी उन तक पहुंचाना चाह रही हूं कि वो हमारा बेतन रिलीज कर दे अब हम लोग ठक चुके हैं एकदम हम तो न महिला सिख्षा कोने गनाते रोज धरने में आना भी एक कटीन बात है एक और महिला साथ में हैं बात करेंगा मड़की आर्थिक इस्थिति के विश्या में पूछें अगर तो क्या बता पाई नहीं है और हमारा यह नहीं है कि हम लोग सीधे गए हैं डायरेक्टर अनुमोद किया है 10-15 पंदर डिवाइस ने हमारे वेतन पर सिगनेचर किया है और 10-15 वर्ष से हम लोग राजकोर से वेतन प्राप्त कर रहे हैं लेकि एक साल से पताने क्या आधिकारियों की मनमानी आई कि हम लोग का वेतन रोख दिया गया यहां तक कि किसी जिले में आप वेतन दे रहे हैं किसी जिले में आप वेतन नहीं दे रहे हैं अजीब समन माना हो गया है काफी संख्या में महिला से यहां मौजूद हैं आप देख सकते हैं महिलाओं के विशेप में एक चीज बता दें कि उनको घर भी समालना है और अपनी नौकरी भी समालनी है कैसे काम चला रहे हैं आप लोग और क्या घर के इस्तिती है अभी पहली बात यह है कि मानने मुख मंतरी से इस याचना कारिक्रम के माध्यम से हम निवेदन करना चाहते हैं कि हमारे परिवार को मतलब जैसे कि हम अपने बच्चों को पढ़ा सके यहां तक कंडिशन यह आ गई है कि हमने अपने बेटी के गुल्लक का पैसा खर्चा कर दिया है और वो बेटी कहती ममा अपने पांच हजार ले लिया आठ हजार ले लिया हम कहते हैं बेटा बेटा नाएगा तो देंगे हम अपने बच्चे को पढ़ा नहीं पा रहे हैं और हम फीस नहीं जमा कर पा रहे हैं औ कहते हैं आप तो इतना बेतन पाते हैं और इतनी गलानी होती है बस मानने मुख मंतरी जी से हमारी पहली मांग है कि our टोल्ट को करें या तरें आ हमें 62 वर्चश में अइसे बने रहने दें ताकि हम अपने बच्चों का पालन पोशन कर सके और अच्छे से मतलब जैसे हम बच्चों को पालन पोशन कर सके शादी ब्याह कर सके जितनी भी सेविंग वगरा हम लोगों ने कर रखी थी यहां एक साल में हमने सब खर्चा कर डाला है यहां तक कि हमें बच्चों का पैसा भी खर्च संत से जिसे भारत का सबसे लोगपरी मुखमंत्री कहा जाता है मामला पॉल्शी मेटर के वज़े से मैं सीधे यह नहीं कह सकता तुकि महराज के दिमाग में कहीं न कहीं से जो पिछली बार उटिंग हुई थी उसमें अध्यापकों के बारे में थोड़ा निरेटूब से यह गुहार लगाई जा रही है कि हमारी बात को सुलने तब उन परिस्थितियों में जब हम राष्ट धर्म का निर्मार कर रहे थे पिछली सरकारों में आयोग काम नहीं कर रहे थे और हमारी नियुक्ति माननी उच्छ न्याले के आदेश पर हम बेतनाहरित कर रहे थे उ लोगों ने राश्ट धर्म का पालन किया कि 18 वर्स बीस वर्स आप देख सकते हैं कि लोगों ने काम किया है और राजकोश से अंभेतन फ्राप्ट कर रहे थे सुप्रिम कोक्ट ने वार बार इनसे कहा कि कोई वर्रकेबल सलूशन हमारे पास तमआम मंतरी मादेश हैं आप लोगतंत्र के चौथे पहिये हो और हमारी बात को निसन्दे सरकार के पास पहुशाइएगा किसी भी कोड के आदेश में भारत में 142 का प्रियोग सीधे याची को लाब देने के लिए किया जाता है और तमाम अपने अंतरी मादेश से लेकर अंती मादेश तक कोड की पूरी मनसा थी कि किनी ने किनी तरीके से इनको समय उजित किया जाए सारे बातों के करम में मैं महत्वपूर बात जो कहना चाहता हूँ कि हमारे सरकार के पास ये बात पहुंचाईएगा कानूनों का निर्मार इसके पहले जब भी प्रबंतन त्रियोग्तियां की रिग्लाजेशन हुआ इनी सरकारों ने किया है वो परिवार जो 20 वर्सों से पढ़ा रहा है जो सिख्षक उसके लिए कानून आइजनेंस लाना इस सरकार का काम है एक आजनेंस ला करके अभी कल ही सर्वोच नियाले ने सीधे कहा अपने फैसले के दोरान अभी फैसला आया नहीं लिखेत रूप से जो कोड के बहुत के दोरान हमारे पास वीडियो भी है इन्होंने सरकार को पूरा सुतंत रखता है इनके लिए कानून तर्टता है किस जी बना करके सब को समय उजित किया जा सकता है अध्यापक रो रहा है सडकों पर भीख मांग रहा है उसके परिवार बीवी बच्चे किन परिस्थितियों में हैं तो कानून तो सरकार का दाई तो है और हम अपने कायक्तरम को महराज तक अपने गुहार यही लगा रहे हैं कि बड़ी इच्छा सकते रखतें बड़ा दिल लखें जिससे हमारे लिए वैसले करें जिससे अध्यापक जाकर के अपने सिक्षरकार को मनोयोग से करें उसका परिवार सुखी मंद से रहे हम माननी महराजी से यही मेरी कामना है तेंक्यू तो हम इस समय थे मादमिक तदर सिक्षक संगर समीती द्वारा चलाए जा रही य को हमने उनके आर्तिक सिक्षि पर बात करी, तो सभी का कहना है कि हमारी आर्तिक सिक्षि 12 महिने से ऊपर हो गए, वेतन नहीं मिला है, काफी खराब आर्तिक है, घर में बच्चों तक से हमने पैसा ले लिया, बच्चों की पीश नहीं जमा करा पा रहे हैं, दवाईयों का ख झाल